राउल गांदी ने मैसित दिया है कि इस देश के राजपूत समाज ने इस देश के राजाओं महlang ने अंग्रेजों की दलाली की अंग्रेजों की गुलामी की अंग्रेजों से पैसा लेकर इस्ट इंडिया कंपनी से पैसा लेकर के या उनके डर से इस्ट इंडिया कंपनी का सायूद किया इससे घटिया इससे नीचता पूर इससे अपमान जनक और इससे मूर्खता पूर मैंने अपनी जिन्दगी में किसी राष्टी नेता की आस तब को यह सी तिपुरी नहीं सुनी राजपूर समाज छत्री समाज राजा महराजा इस देश के मान सम्मान और गौरों के प्रतिक्र है आज जिस भारती संस्कृती और सभेता की बात हम करते हैं उसको बना रखने में उसका संरक्षन करने में उसका संवर्धन करने में देश के चशतरी और राजेपूर समाज की राजाओं म्हराजांओं की बहुत बड़ी घुमका रही है वहां जो अखंड भारत उदेख रहे हैं उस भारत को अखंड बनाय रखने में यसुस्त समाज की बहुत बड़ी किया है हमने अपने गोरकपूर में महारपरताप की मूर्ति लगवाई हुई है घास की रोटी खाकर जिस ब्यक्ति ने आत्मसमर पर नहीं किया मोगनों के सामने मजबूती से ढटे रहे और उनके जीवित रहते हुए कभी भी कभजा नहीं कर पाए उनके सिंधासन पर हमने ऐ रहे हुँगे एक-दो राजपूत समाज के लो जिन्नों ने देश के साथ गर्दारी की होगी उंगली पर रहे होंको कि दीने नहीं रहे होंग हूँगे और आज इस व्यक्ति ने अ अने उने के माधियम से इस देस के संपूण चत्री राजपूत और राजा महराजा समराजु को इस प्रकार से अपमानित किया और मुझे आश्चर है कि राजस्थान में अभी लोग इसको जान नहीं रहें आपका भी सवाल पूरा नहीं था यानि आप भी नहीं जान रहें राजस्थान की भूंपे मैं खड़ा हूं राजस्थान की साइट सभ्यता के लिए राजस्थान की संस्कृति के लिए किसी राष्टी नेता का इतना अपमांजनक आचरण और इतनी अपमांजनक टिपड़ी कट्ताइश्विकारी नहीं हो सकती है छत्री समाज का यह अपमान नहीं सहेगा राजस्थान यह कट्ताइश्विकारी योग नहीं है और इसलिए मैं हूं राहुल गांदी को बहुत स्पस्ट सलाह दे रहा हूं अभी भी समय है अपनी इन मूर्खतापुर बातों को वापस ल कि अन्यता संभावता आने वाले समय में उनको बहुत प्रचंड भी रोद जेलना पड़ेगा अधित्र सुनाव विदात्वाल लोग सभाव पूप चनाओ आप हर बार यह कहते हैं राश्टी नहीं कहता हूं जो सच है मैं वह कहता हूं मैं राश्टी महामंत्री हूं और व और भार्ष्टी के भाजपा के राश्टी नेतुत्यों की स्रंखला में मुझसे वरिष्ट है उपाध्यक्ष पहले होता है महामंत्रीबाद में होता है कि मैं किसी चुनाव परचार में मंच पर गया हूं क्या कि मैं तो पिछले तीन महीन से राश्टान में घूम रहा हूं आपने मुझसे सवाल क्यों नहीं पूछा कि आप किसी मंच पर जाकर के भाजपा के समर्थन में भासड क्यों नहीं कर रहा है एक भारती जनतापार्टी की संस्क्रति है उप चुनाव को हम लोग हमेशा अर्ठानी चुनाव मनते हैं और अस्थानी नेताओं के माध्यम से उसको लड़ने का काम करते हैं प्रत्यक्ष रूप से अगर प्रत्यक्ष रूप से नहीं अगर प्रत्यासिका चैन हो उसमें भी किस छेत्र में किसको लगाना है और किसकी मजबूती काम आने वाले है उसमें भी और चुनाओं को जितने की क्या रणीत बनाई जानी है उसमें भी हम अपने राश्टी नेताओं की राहे लेते हैं और उनके निर्देश पर काम करते हैं हमने बशुंद्रा जी की भी राहे लि कि आप भी अगर निस्पक्ष मुल्यांकन अपने अपने मन में कर रहे होंगे आप कह नहीं पाहेंगे लेकिन मैं तो कह सकता हुए सातों सीटों में आप कहीं भी भारती जनता पार्टी के अलावा अन्य किसी को प्रभावी रूप से काम करते हुए जनता के बीच में अपन कांग्रेस का तो खाता नहीं खुलने वाला है कि साथ में एक सीटी भी कांग्रेस के पास नहीं आने वाली है यह तो तह है और हम अहतिहासिक रूप से इस बाई एलेक्षन को सेविन जीरो के रिकार्ट से जीतने जा रहा है आदिवासी सीटों पर मैं नाम लेकर कह सकता हूं जिसे एक सीट के आप नाम नहीं ले रहे हम वहां भी जीतने वाले हैं मैं वहां स्वयम गया हूं मैं 84 की बात कर रहा हूं एक-एक मंदल की मैंने बैठक किया है और वहां के नागरिकों के साथ बैठक किया है अब वहां की भी परिस्थितियां बदल चुकी है भील स्वामाज के लोग इस बात को लेकर अपने सांसत से बहुत नहराज है कि अपनी राजनीत को चमकाने के लिए उन्होंने संपूर आदिवासी समाज को रास्त विरोधी और हिंदू विरोधी घोसित करने का प्रयास किया यह बताने का प्रयास किया कि आदिवासी समाज जिन्दू समाज है ही नहीं और इसके नाते संपूर भील समाज में बहुत आप उस आक्रोज को जब चुनाव का रिजल्ट आएगा तो आप देखिएगा हम बहुत अच्छी मार्जिन से से चौरासी कर चुनाव भी जीतेंगे देखिए कांग्रेस एक डूपती हुई नाव है अब कांग्रेस की नाव भरने वाली नहीं है तो कोई भी चतुर नाविक जब जान जाता है कि नाव डूब ही जाएगी तो क्यों चढ़ करके उसको पतवार उठा करके इस बात को सिद्ध करने का प्रयास करें कि वो नाव बचा नहीं सका आज ये जो जिन्यताओं की आप बात कर रहे हैं मैं उन्हें नाम नहीं लुगा आग लगी है राजस्तान में चुनाओं हो रहा है राजस्तान में और भागे फिर रहे हैं महाराष्ट में जार्खंड में अरे भाईया अपने घर का चुनाओं तो जीत लो तो यहां पतवार समालने के लिए तयार नहीं है यहां चुनाव परचार करने के लिए तयार नहीं है यह बताता है कि कांग्रेस पार्टी को यह समझ में आ चुका है 18 से लेके 23 तक इन 5 सालों में जितना सासन जितना भुरुष्टाचार इन्हों ने किया है अब जनता उनको इसके लिए माफ नहीं करते हैं और इन में से कोई भी नेता इस चुनाव का नेत्य तो करने के लिए तयार भी नहीं है अब वह चुनाव लड़ते हैं तो बसकी आतरा फ्री करेंगे विजली 300 फ्री देंगे महिलाओं को 2000 रूपिया देंगे बेरोचगारों को 3000 रूपिया देंगे वह जितना चाहें डोल्ड्रम बाट लिते हैं और वह चुनाव का उलंगन नहीं होता है अभी सुप्रीम कोट में मुकदमा चल रहा है और अगर मुकदमा सही स्वरूप लिया तो कांग्रेस के सभी नियानवे सांसदों की सदस्ता जाने वाली है उन्होंने लालच दे करके भ्रम पहिदा करके देश के नागरिकों में कि हम तुमको अगर चुनाओं जीत गए तो खटा खट एक लाक रूपिया देंगे अब परची भरवाई है तो सूप बोले तो बोले चन्नी बोले जिसमें बहत्तर छेट क्या बात करते हैं कि यह आपकी गलत फहिमी है और सुचना का भाव है राजंदर राठावर जी एक व्यक्ति है सातों विदान सभाओं में उन्हें जाना है एक एक क्रम करके वो सब जगह जा रहा है हमारे वरिष मेता है इतनी जल्दिवाजी मत करिए सवाल चुनाओं के बात पूछिएगा